Hi friends, welcome back. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही मज़ेदार Spicy Masala Chicken की रेसिपी। इस रेसिपी को मैंने ट्राई किया था, बहुत ही अच्छा बना था। I hope आपका भी अच्छा बनेगा। तो उससे पहले रेसिपी को चेक कर लेते हैं। एकदम परफेक्ट टेस्ट और कलर के साथ बनके ये masala chicken रेडी होता है। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं।
masala chicken बनाने के लिए चिकन लेना है, तो मैं वन के जी चिकन ले रही हूँ। इसको मैंने कट्स लगाए हुए हैं। अब इसके ऊपर क्या करेंगे, हमने दो चीज़ें डालनी है, सिर्फ नमक और ये कश्मीरी लाल मिर्ची, और ये थोड़ा थोड़ा ही डालना है, जस्ट कि इसके अंदर कलर आ जाए। इसको मैरिनेट करके हमने पंद्रह से बीस मिनट तक रखना है साइड पे। तो जैसे थोड़ी देर के लिए मैरिनेशन के लिए होता है रेडी, तो हम अपना तड़का रेडी कर लेते हैं। तो तड़के के लिए मैंने कढ़ाई को गैस पे रखा है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थ्री टेबल स्पून ऑयल। ऑयल आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है अदरक और लहसुन। इनको अदरक को भी मैंने रफली काट लिया था। और साथ में डाल रही हूँ दो या तीन बड़े प्याज। तो इनको हमने भूनना है तीन से चार मिनट तक, जब तक थोड़े से ऐसे ट्रांसलूसेंट हो जाएंगे प्याज तब तक इनको भूनते जाना है। और मेन हमने जो प्याज़ों का ना कच्चापन दूर करना है। जैसे आपको लगे इसके ऐसे लेयर्स जो है ना प्याज़ों की दूर ऐसे अलग अलग सी होती जा रही हैं, तो उसके बाद हमने डालने हैं टमाटर। तो टमाटर मैं दो यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि हम इसमें दही का यूज़ करने वाले हैं, तो टमाटर हम थोड़े कम यूज़ करेंगे। और साथ में डाल दी है धनिए की स्टेम्स, जो पीछे की डंडी होती है, मैंने पत्ते अलग कर लिए, उसको हम लास्ट में यूज़ करेंगे। तो धनिए की जो स्टेम्स होती है इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है चिकन में। और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा सॉल्ट, ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो थोड़े मशी हो जाएं, थोड़े से गल जाएं जल्दी से। और उसको ढकते हैं अगले पाँच सात मिनट के लिए। तो पाँच सात मिनट के बाद जब हम खोलेंगे तो पूरे टमाटर जो हैं देखो हमारे गल चुके हैं। अब इसका हमने बनाना है बहुत ही फाइन पेस्ट। तो मैं इसको अपने मिक्सिंग जार में डाल रही हूँ सारा का सारा। इसको जैसे ठंडा होगा, ठंडा होने के बाद आप चाहे थोड़ा सा पानी साथ में ऐड करके इसका अच्छा फाइन पेस्ट बना के साइड पे रख लो। अब इसका तड़का दूसरा तैयार करते हैं। तो उसके लिए मैंने थोड़ा सा तेल और लिया है और साथ में ही मैंने काली मिर्ची और मोटी इलायची और साथ में लौंग और ये सब यूज़ किया है। जैसे ही भून जाएंगे तो मैंने अपना डाल दिया है मैरिनेट किया हुआ चिकन, और इसको भी थोड़ा सा सिर्फ दो या चार मिनट के लिए हमने तेल में भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना, क्योंकि हमने जो अभी पेस्ट बनाया था ना वो इसके अंदर हमने यूज़ करना है और इसको पकाना है उस पेस्ट के साथ। तो उससे पहले हमने चिकन का जैसे ही आपको लगेगा थोड़ा सा वाइट वाइट होने लगे या फिर इसका जैसे कलर जैसे चेंज हो गया, आप देखो कैसे चेंज हो गया, तो अब इसके अंदर हम इस पेस्ट का यूज़ करेंगे। तो पेस्ट मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। तो पेस्ट को हमने इसके अंदर पकाना है अगले पाँच सात मिनट के लिए और, ताकि ये जब थोड़ा सा इसे ऑयल छोड़ने लगेगी ना तब तक इसको पकाते जाना है। तो इसको ऐसे मिक्स कर लेना है। बहुत ही स्पाइसी और मसालेदार और एकदम डिफरेंट टेस्ट का ये चिकन बनता है। बहुत ही अच्छा बना था, मैंने अपने घर पे बनाया था, मेरे घर वालों को तो देखो बहुत अच्छा लगा। आप भी इसको ट्राई करना। अब इसके अंदर डालेंगे मसाले। तो पहले मैंने यूज़ किया है धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर, थोड़ी सी फिर से कश्मीरी लाल मिर्ची कलर के लिए, और हरी मिर्ची डाल दिया। हरी मिर्ची को ना मैंने बीच में से कट दे दिया था ताकि इसका सारा फ्लेवर जो है मसाले में आ जाए।
और इसको मिक्स कर लेना है और इसको ढकना है पाँच सात मिनट के लिए कि ये अच्छे से सारे मसाले जो हैं फ्लेवर अपना रिलीज़ कर दें, सारे हमारे मसाले अपने चिकन के साथ मिक्स हो जाए। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ दही। मैं दही 300 ग्राम यूज़ कर रही हूँ एक किलो चिकन में। दही और टमाटर का आपको मेनली आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि उसी हिसाब से आपका खट्टापन होना चाहिए और मिक्स करके इसको फिर से ढकेंगे। अब जो दही होता है ना, वो कोई भी सब्ज़ी हो, मेनली जो नॉनवेज होता है ना, उसमें बहुत अच्छा रोगन देता है, बहुत अच्छा ऑयल छोड़ता है, हमें क्रीम वगैरह की किसी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। और मैंने जब वो ओपन किया है, पूरा इसने ऑयल छोड़ दिया है, ऊपर डाल दिया मैंने कसूरी मेथी और गरम मसाला और इसको भी मिक्स कर दिया है। मिक्स करने के बाद अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा पानी। पानी इस करके क्योंकि अभी तक हमने पानी नहीं डाला था, चिकन में अपना ही पानी था, उसी पानी से पक रहा था, तो पानी डालने से इसकी कंसिस्टेंसी भी अच्छी हो जाती है और ये और ज़्यादा ऑयल रिलीज़ करता है और बिल्कुल चिकन बनकर रेडी हो चुका है। अब इसके अंदर मैंने डाल दिया है धनिया और गरम मसाला। अब इसको कर देंगे मिक्स और बिल्कुल परफेक्ट कलर और टेक्सचर के साथ बनके ये चिकन रेडी है सर्व करने के लिए। तो मैंने भी इसको सर्व कर लिया है। अब हम इसको गार्निश करेंगे थोड़े से अदरक के साथ, जिसको मैंने लंबा लंबा पतला पतला कट किया है। तो आप भी ऐसे ही सर्व करना और इस चिकन को ज़रूर ट्राई करना, आपको बेहद ही अच्छी लगने वाली है ये रेसिपी।
सो फ्रेंड्स, इस वीकेंड इस masala chicken को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत ही यमी लगने वाला है, इनफैक्ट सबका फेवरेट होने वाला है। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगे देन प्लीज़ इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। I will see you next video with more and more amazing tasty recipes. Till then stay tuned, stay healthy, keep smiling, bye bye.